हेलो दोस्तों, welcome to Civilmantra. आज दोस्तों जो हम डिस्कस करेंगे वह डिस्कस करेंगे न्यूमेरिकल को। जो हमारा न्यूमेरिकल है वह बेस्ड है मैकेनिक्स के ऊपर। यह हमारा सेक्शन दिया हुआ है, जैसा कि हम देख सकते हैं हमारा I-section है। इसमें हमें फाइंड करना है कि हमारा centroid क्या होगा। तो आइए देखते हैं दोस्तों कैसे इसको हम सॉल्व करेंगे। इसके पहले भी मैंने एक क्वेश्चन डिस्कस किया है, अगर आपने नहीं देखा है दोस्तों तो जरूर देख लें कि हम कैसे centroid या फिर center of gravity को फाइंड करेंगे। तो इस वीडियो में डिस्कस करेंगे I-section के centroid के बारे में। अगर मैं देखूं ये हमारा सेक्शन, ये हमारा लोअर एज है एक्स एक्सिस पे, और इस साइड हमारा क्या है, ये वाई एक्सिस है। अगर इसे हम देखें, यह हमारा जस्ट फिगर जो हमारा एक सिमेट्रिक फिगर है। कहने का मतलब ये हमारा फिगर जो है डिवाइड हो सकता है with respect to Y axis. देखो अगर मैं यहां से इसको सेक्शन डिवाइड कर दूं तो फिगर हमारा क्या हो गया, सिमेट्रिक हो गया। अगर हमारा जो सेक्शन है, हमारा I-section सिमेट्रिक है अबाउट वाई एक्सिस, तो कहने का मतलब जो हमारा centroid होगा वो लाइस करेगा ऑन वाई एक्सिस पे। जब वाई एक्सिस पे लाइस करेगा तो सीधा कहने का मतलब जो हमारा एक्स डैश होगा, एक्स बार होगा, वह हमारा जीरो होगा। ये आपको दोस्तों याद रखना है। समझ में भी आ गया होगा, क्योंकि देखो ये सेक्शन है सिमेट्रिक हो गया अबाउट वाई एक्सिस के, तो हमारा एक्स डैश क्या हो गया, हमारा जीरो हो गया। अब हमें फाइंड क्या करना है, इसमें फाइंड हमें क्या करना है वाई के रिस्पेक्ट में कि हमारा जो centroid होगा वो कहां लाइस करेगा। अगर मैं इसको सेक्शन में कई सारे सेक्शन में डिवाइड करूं तो मैंने मान लिया ये मेरा सेक्शन वन है, इस सेक्शन को मैंने मान लिया ये मेरा टू सेक्शन है, और इसको मैंने मान लिया थ्री। सॉल्व करने के लिए मैंने इसको ऐसे डिवाइड कर लिया। अब मैं एक एक को सॉल्व करता हूं। ये मैंने मान लिया रेक्टेंगल वन है, तो मैंने कंसीडर कर लिया। बात हम करते हैं रेक्टेंगल वन की। अगर हम रेक्टेंगल वन की बात करें centroid के लिए, फर्स्टली हम क्या करते हैं, एरिया को फाइंड करते हैं। अगर मैं ए वन एरिया का एरिया कंसीडर करूं तो ये हमारा कितना है, ट्वेंटी है, ये ट्वेंटी है। अब ये दूरी कितनी है, वन ट्वेंटी है, वन ट्वेंटी, ये कितना आ गया, चौबीस सौ। अब हमें क्या y find करना है कि y हमारा कितना आएगा डिस्टेंस पे। तो अगर हम y1 को देखें तो ये कितना है हमारा, ट्वेंटी है, ट्वेंटी, ये ट्वेंटी, ये कितना है one sixty plus one sixty और इसका आधा होगा क्योंकि y के रिस्पेक्ट में बात कर रहे हैं, तो ये कंसिडर किया प्लस ट्वेंटी, वन सिक्सटी, ट्वेंटी का आधा कितना होगा टेन, ये मैंने कर दिया टेन, ये कितना आएगा दोस्तों वन नाइन्टी। ये आपको समझ में आ गया होगा। ओके, इसी तरीके से अगर हम इसका फाइंड करें और आगे हम क्या करें, इसको अगर ए और वाई फाइंड करें, दोनों का मल्टीपल किया तो कितना आएगा फोर फाइव सिक्स, ये आ जाएगा जीरो। ये यहां तक आपको समझ में आ गया हो गया। ये मैंने बात किया रेक्टेंगल वन की। अब हम बात करते हैं रेक्टेंगल टू की। ये अगर हम रेक्टेंगल टू को फाइंड करें, रेक्टेंगल टू को, ये मैंने मान लिया ए टू, एरिया इसका निकालेंगे, ये कितना दिया है दोस्तों वन सिक्सटी, वन सिक्सटी, और ये हमारा कितनी डिस्टेंस है ट्वेंटी है, तो ये हो गया इंटू ट्वेंटी। ओके, अब देखो यहां के बाद ये कितना हो गया sixteen into twenty thirty two और ये डबल जीरो। अब वाई टू कितना निकल के आएगा वाई टू। अब देखो फिगर में ये ट्वेंटी है और ये वन सिक्सटी का हाफ हो जाएगा, यानी कहने का मतलब twenty plus one sixty divide two, ये ट्वेंटी होगा एट्टी होगा, कितना आएगा हंड्रेड। इसका भी कितना आएगा ए टू और वाई टू कितना निकल के आएगा, दोनों को मल्टीपल किया कितना आएगा थर्टी टू और ये हो गया फोर जीरो। यहां तक आपको समझ में आ गया हो गया, ठीक है। ये मैंने बात किया था अभी रेक्टेंगल टू की। अब हम बात करते हैं रेक्टेंगल तीन की, थर्ड का क्या हो गया। इसी तरीके से क्या करेंगे हम तीन के लिए निकालेंगे, तो ये दोस्तों रेक्टेंगल थर्ड के लिए ए थ्री, अब ए थ्री कितना निकल के आएगा देखो फिगर में, ये ट्वेंटी है, ये कितना है टू हंड्रेड है, तो ट्वेंटी इंटू टू हंड्रेड ये कितने आएगा फोर और ये तीन जीरो हो गया। अब इसका वाई थ्री कितना निकल के आएगा, वाई थ्री बेस है हमारा वाई एक्सिस पे, ये ट्वेंटी, ट्वेंटी का आधा कितना हो जाएगा टेन, यानी कहने का मतलब ये निकल के आएगा टेन। ओके, ये टेन हो गया। अब हम ए थ्री और वाई थ्री की बात करें कितना होएगा फोर, मल्टीपल किया चार जीरो एक दो तीन और ये चार, यानी इतना आ गया। हमें दोस्तों यहां चाहिए क्या, वाई बार चाहिए। वाई बार क्या होता है ए वन जो भी हमारा आया, Y one, A two, Y two, A three and Y three divide A one area, A two and A three, यानी सबका सम। ये वैल्यू ऑलरेडी हमने फाइंड की है, कितना आया हमारा फोर फाइव सिक्स तीन जीरो, और ए टू रेक्टेंगल का हमने फाइंड किया है ये बत्तीस और ये चार जीरो, और ये हो गया ये वैल्यू। अब हमें चाहिए ए वन, ए टू और ए थ्री। जैसा कि कितना आया था, ये हमारा आया था चौबीस सौ आया था ए वन का, ये हमारा निकल गया था बत्तीस सौ और ये निकल गया था चार हजार। ओके, इसको क्या करना है, दोनों को दोस्तों सॉल्व करना है। ये तीन जीरो तीन जीरो तीन जीरो लग के आएगा, ये सिक्स है, ये हमारा सिक्स हो जाएगा। अब फाइव है, थ्री है, फिर नाइन और ये फोर, तीनों को ऐड किया, कितना आया एट वन। इसको ऐड करना है सबको, चार और दो छह, दो जीरो और तीन, कहाँ गया दोस्तों, चौबीस सौ है, बत्तीस सौ है और ये कितना है, ये चार हजार है, ये कि कितना आएगा नाइन, इतना आ गया दोस्तों। इसको हमें सॉल्व करना है, ये कितना आएगा पचासी एम एम। यानी कहने का मतलब ये हमें फाइंड हो गई वाई बार की वैल्यू। जो हमारा centroid लाइस करेगा वो 85 एम एम की दूरी पे लाइस करेगा, अगर हमारा फिगर centroid लाइस कर रहा है तो, जैसे कि मैंने फिगर पे दिखाया हुआ है। तो दोस्तों यह मेथड होता है हमारा centroid किसी भी सेक्शन का centroid फाइंड करने का। Thank you watching this video दोस्तों। अगर आपको भी वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करें।